नमस्कार, मैं सुरेश आपका स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप मेरे थंबनेल से देख ही चुके होंगे कि EMI Moratorium हो सकता है आरबीआई इसे तीन महीने के लिए और आगे बढ़ा दे। जैसा कि आप जानते ही होंगे, भारत सरकार लॉकडाउन को जो है 31 मई तक जो है रखा था, लेकिन जैसे कि आपको जो है केस दिन पर दिन आते दिख रहे हैं, स्थिति जो है थोड़ी सी जो है अनकंफर्टेबल दिख रही है, इसलिए बैंकों ने मिलके या भारतीय सभी बैंक एसोसिएशन और आरबीआई इस विषय पे विचार कर रहे हैं कि लॉकडाउन को जो है जैसा कि बढ़ाया जा रहा है या खुलने की उम्मीद नहीं दिख रही है, तो इसको देखते हुए आरबीआई और जो है भारतीय बैंक एसोसिएशन इस विषय पे विचार कर रहे हैं कि Moratorium बेनिफिट्स को आगे के लिए बढ़ाया जाए। आरबीआई अपनी सभी जो है बैंक और वित्तीय संस्थाओं से इस विषय पे विचार विमर्श कर रही है। जैसा कि जो है पिछले तीन महीने से जो है EMI नहीं जा रहे हैं या तीन महीने के लिए रोका हुआ है, तो लोगों के पास जो है EMI देने के लिए पर्याप्त पैसा नहीं होगा, क्योंकि जो है काम स्टार्ट नहीं होगा। और अभी हालातों को देखते हुए काम को स्टार्ट होने की संभावनाएँ भी नहीं दिख रही हैं। हालाँकि इसकी जो है चरणबद्ध तरीके से जो है लॉकडाउन में ढील देने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, लेकिन फिर भी उम्मीद नहीं लग रही है कि कार्य पूर्ण रूप से जो है सुचारू रूप से चालू हो सकेगा। तो इस विषय को देखते हुए बैंक, बैंक सभी इस विषय पे विचार कर रहे हैं, चूँकि सभी loan धारकों पे कोई इफ़ेक्ट ना हो, उनकी जो है लिक्विडिटी फंड बना रहे, उनके पास जीवन यापन के लिए पर्याप्त पैसा हो, इसलिए जो है हो सकता है बैंक इस Moratorium बेनिफिट्स को आगे बढ़ा दें। अगर आपने जो है EMI Moratorium बेनिफिट्स अब तक नहीं लिया है तो मेरी गुजारिश होगी ज़्यादातर लोगों से कि आप EMI Moratorium बेनिफिट्स ले लें। हालांकि EMI Moratorium बेनिफिट थोड़ा सा महंगा पड़ेगा क्योंकि इस पे जो इंटरेस्ट लगेगा, बट आज की परिस्थिति को देखते हुए ये ज़रूरी है कि आप अपनी जो है इकोनॉमिक कंडीशन को मजबूत रखें जो है, और आपने अब तक EMI बेनिफिट नहीं लिया है तो उसे ज़रूर लें। अब चूँकि जो है ज़्यादातर लोगों के पास ये समस्या खड़ी हो जाती है, उन्हें सही तरीके से वो प्रक्रिया नहीं पता है जिससे वो अपनी EMI रोक सकें, तो आप मेरी जो है बनाई गई जो है पुरानी वीडियोस देख सकते हैं। आप उन पे जो है कई तरीके बताए हुए हैं कि किस तरीके से आप जो है अपनी बैंक की EMI रोक सकते हैं। अगर आपकी बैंक वो है जो कि मैंने ये वीडियो नहीं बनाई है या कोई ऐसी बैंक है जिस पे मैंने अभी काम नहीं किया है, तो आप मुझे कमेंट में बताएं आपकी कौन सी बैंक है और उस पे जो है कौन सा loan चल रहा है। मैं जल्दी से जल्दी उस बैंक का प्रोसेस का वीडियो आपके लिए ज़रूर अपलोड करूँगा और आपसे चाहूँगा कि सारी वीडियोस को जो है ध्यान से देखें, जिससे कि उसका सही मायने में सही प्रोसेस का आपको पता लग सके। आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, उम्मीद है कि ये आपके काम की इन्फॉर्मेशन होगी, तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए बैंक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पे अपडेट वीडियो बनाता रहता हूँ। साथ में ही ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी की स्कीम हो या ऑलरेडी अगर ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी के आप जो प्रॉपर्टीज़ के ओनर हैं तो उनको रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है मैं उस पर वीडियो बनाता रहता हूँ। आप चाहें तो मुझसे ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी से रिलेटेड कोई भी जो है मदद ले सकते हैं, आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। साथ में ही मैं जो है ग्रेटर नोएडा, नोएडा एक्सप्रेसवे और नोएडा एक्सटेंशन की वीडियोस बनाता रहता हूँ, क्योंकि हमारा जो है प्रॉपर्टीज़ का भी काम है। तो अभी के फ़िलहाल के वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन है। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें जो है। बहुत बहुत धन्यवाद।